मेरा नाम उमेश कुमार है और मैं स्वीपेस बिलनेश में एक हैल्स इडवाइजर थी दोस्तों आज हमाए हुए हैं डिंडोरी जिले के खरगहना ग्राम पंचायत में और आए जानते हैं कि खरगहना ग्राम पंचायत में दीदी को क्या समस्य थी नमस्कार दीदी दीदी क्या समस्य थी आपको स्वास बढ़ रहा था ये समस्य आपको लगभा कितने सालों से थी साल भर हो गया स्वास की समस्य बनी रहती थी तो स्वास कितने कितने दिनों में बढ़ती थी आपकी बढ़ात रही ही इनाज करा आप आपको अंग्रेजी दवाई इसक्माल करते थे तो कुछ अराम में जाता तो उसके बाद में जब आपने जगा-जगा इलाज कराए जब आपको समुचित रिजयर्ट नहीं आ रहा था फिर आप ने अर्जुन जी के माध्यम से इसलीपियस विल्नस के इन दुरलब और सधियों का सेवन करना सुरूत लिया तो उसके बाद में आपको कितने रिजयर्ट आया है मतलब आपको लगबद इस समय हो गया है इनाज सधी को पीते हुए दो माह हो गया है और जो सांस पूलता था आपका तो आप सांस पूलता है न तो यह और सदी जो है जब हम आपको चलाए थे अर्दृन जी के मार्जयर तो कितने दिनों में आपको राहत मिलना शूरू हुए था यह कि वहाँ चमत्कारिक देलेटर दोस्तों दीदी जी का कहना है जब आख दिन बाद 8 दिन बाद आख दिन बाद आख और सदीयों का अ मिलना शुरू हो गया था और आज लगबग दो महने पूरे हो गया है और सधी पीते हुए और आज दीदी को जानते हैं कि दो महने और सधी पूरा पीने के बाद कितना आराम हैं तो आज दो महने पूरा होने की बाद में कितना आराम मिला है आपके पूरा अराम मिल गए, सत प्रतीसत अराम मिला है, देखिए बहुत चमत्कारिक रिजट है दोस्तों, आज दीदी बता रहे हैं कि दो महने जब लगतारा सदी पीए हैं, तो आज जो दमा की समस्या थी दीदी को, स्वाथ की जो समस्या थी जपांस पूर सा पदम बरता था, औ आज दो महने की आउसदी पूरा होने के बाद, सत प्रतीसत दीदी को अराम है, आज सत प्रतीसत अराम है जीदी आपको, अब सांस नहीं ठूलता, जम नहीं भरता, आए जानते हैं दीदी के जो घर वाले हैं उनसे की आज बताएंगे कैसी दमा क्याती, तो आज पहले जिएको अराम हो गया है, तो आप इन उसदीों से संथ हैं, बिल्कुल, बिल्कुल, अराम हैतो संथ हैं, आप संने समक्स्या की, तो और बाकी दर्टकों को आप क्या बताना चाहेंगे सर बीबी, जो लोग ऐसे डमाजने से जो परेशान हैं, क्या उनको ये उसदी लेकर अ दोस्तों ये चमस्कारिक रिजर्ट अगर निकल के आया है तो हमारी संस्का एस लिप्रेश विलनेस की इन गुरलव और सदियों की वज़े से हमारे गुरुजी इसरी विनो सुपला सर के बताये हुए इन कंपोजिसन की वज़े से डोज की वज़े से मैं बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँ अपने गुरुजी को और संस्का के डारेक्टर मिस्टर संजीन सर को जिनों ने इतनी अच्छी और सांदार और सदिया बनाई कि आज दीदी जैसी दीदी जैसे हजारों महिलाओं को स्वास्तमंदी समस्य से सत प्रतिसा तरा मिल बहुत बहुत धन्यवाद तो तो